Hi guys, my name is Sunny Sol and welcome to this new drawing lesson Last tutorial में आपको मैंने ये उपराला एरिया शेड करना सिखा था अब इस वाले tutorial में आपको मैं इसका nose और इसका जो cheeks का left वाला side है इसको मैं शेड करना सिखाऊँगा और ये किस तरीक से करना है ये आपको मैं step by step सभी चीज़े समझाऊँगा और इसको shade करने के लिए मैं जो भी tools यूज़ करूँगा उसका नाम मैं आपको साथ साथ बता दे रहाँगा कि मैं कौन से tools यूज़ कर रहा हूँ और इसको shade करने के जितने सारे steps होंगे वो मैं आपको अच्छे से elaborate करूँगा और उनी steps को आप अच्छे से समझ के अपने work में ज़रूर apply कीज़ेगा और हो सके तो इस tutorial को पूरा देखिए इससे आपको भी help मिलेगी और इस video को भी help मिलेगी जिससे कि इसकी reach और ज़दा बढ़ेगी तो चलिए इसकी shading को पहले मैं शिरुआत करूँगा इसके जो nostrils है उनको पहले मैं एक वार dark shade कर लूँगा और इसके लिए मैं use कर रहा हूँ Stadler की double e grade pencil ऐसा हम इसलिए कर रहा हूँ so that इसके जो darkest areas है वो थोड़ा सा इसको एक shape दे दे मेरे subject को अगर मैं light shade पहले करने लग जाऊँगा तो पूरा area इसका light हो जाएगा जिसके कारण हमें इसके जो boundaries है उनको फिर से हमें shade करना पड़ेगा और सबसे best यही रहता है कि अगर आप पहले dark areas को थोड़ा सा shade कर दो मलए इसके nostrils होगी है, यह sideward areas तो फिर आपके पास एक boundary आयते है जिसके भीतर आपने work करना होता है इस तरीके से काम करने में थोड़ी सी असानी रहते हैं और साथ साथ में आपको एक यह भी रहता है कि इसकी अभी look थोड़ी सी 3D मिल रही है आपको हाला कि यह चीज person to person vary करती है किसी person को यह पसंद होता है कि वह पहले पूरा area एक बार light shade कर दे उसके बाद धीरे-धीरे करके dark shade increase करें मैं भी उसी तरीके से work करता हूँ बस मेरा work थोड़ा सा different है इस मामले में कि मैं पहले जो darkest areas है उनको थोड़ा से मैं और dark कर लेता हूँ so that मुझे एक boundary अच्छे से मिल जाए जैसे कि अभी यहां पर मैं 2B grade की pencil यूज कर रहा हूँ इसकी nose की जो shape है उसको थोड़ा सा और bright करने के लिए और similarly इस portion के उपर भी इस तरीके से work कर रहा हूँ एक मैं यहां पर भी इसको कर देता हूँ shade थोड़ा सा और थोड़ा सा हमें करना है इसकी नीचे की तरफ अब इतना कर लेने के बाद अब आप क्या कर सकते होगी एक पर इसको भी करी लेते हैं थोड़ा सा shade कहीं बाद में इसके trajectory यह fade नो बढ़ जाए और बाद में फिर से हमें मुश्किल हो इसको create करने में तो इतना करना enough रहेगा अभी आप इसको थोड़ा सा blend कर सकते हो और इसको blend करने के लिए मैं यूज कर रहा हूँ इतना कर लिने की बाद अब आप क्या कर सकते हो कि आप 2H grade की pencil यूज कीजिए इस stage फे आप पूरे area को shade कर सकते हो because इसकी जो base tone है वो 2H grade की pencil की tone की साथ match करेगी इसलिए मैं चाहता हूँ कि इसको पूरा एक बार मैं shade कर दूँ उसके बाद फिर धीर इसके ओपर tones increase करूँ इसके ओपर layer grade करने के बाद आप soft tissue के साथ इसको अच्छे से blend कर दीजे अब यही same process आपने एक पर फिर से repeat करना है और यह repeat इसलिए करना है because कहीं कहीं पर light shades रह गी हैं जापर color की हलके patches तो वो सारी चीज़ें एक बार में normal हो जाए इसलिए आपको यह चीज़ दौरा करना होगी अभी आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करिए वो यह कि जो हमने पहले यहाँ पर dark shades क्रिकर की थी अगर हमने वो ना की होती और यह shade हम पहले कर लेते हैं तो उसके साथ यह पूरा area जो इसका मैंने trajectory पहले define की होई थी जा फिर उसको outing कैसाते हैं वो सारी इसके सार फेड हो जाती है तो इसी वज़ेस मैंने आपको पहले बोला था कि dark कर लेने चाहिए एक बार हम यहाँ पर भी हलकी से इसको dark कर लेते हैं जो यहाँ पर area है फोड़ा से इसको 3D लुप देने के लिए और इसके लिए अभी मैं HP करेट की pencil यूज़ कर रहा हूँ अभी एकी बार में बिल्कुल हमने dark नी करना है धीरी देरी अब हम इसके उपर dark shades करेट करने शुरू करेंगी आपने layer by layer work करना है हर layer के बाद आपने इसको हलका सा blend करना है सिमिलरली नीचे की तरफ हम फिर से एक पर शीट करेंगे अब हमने कोशिश करनी है कि नीचे वाले जो shades है वह हम perfectly create कर लें उसके लिए सबसे पहले मैं शुरुआत करूँगा है HP रखी pencil के साथ ही ध्यान रखीजिए और जब मैं ये blue color की pencil यूज करहा हूँ तो समझाए कि मैं HP रखी pencil यूज करहा हूँ अगर कहीं पर गलती होज़े तो आप उसको erase रूर कर दीजिए इतना sheet color के बार अब आप इसको फिर से एक बार ब्लैंग कर दीजिए विद एरबर्ड या फिर आप नेकब ब्रेश भी यूज कर सकते हो अभी आप इसके process को अच्छे समझें कि मैंने काम किस तरीके से किया अभी मैं तीसरे step के उपर हूँ पहला step था मेरा इसके जो darkest areas हैं उनको एक बार define कर लें अच्छे से second step में मैंने इसका base layer create किया और third step में इसके मैं darkest areas को create कर रहा हूँ अब इसके बाद मैं इसके mid tones को create करूँगा और फिर इसके बाद highlights अभी मैं use कर रहा हूँ 2B grade pencil अब इसको मैं थोड़ा सा और dark करूँगा जहां पर मुझे थोड़ी से और भी ज्यादा darkness चाहिए होगी वहां पर मैं 4B grade की pencil भी यूज करूँगा और 4B grade की pencil भी इस थरह की black color नहीं है आप देखें अंदाजा भी लगा सकते हों कि मैं भी कॉंसी pencil यूज कर रहा हूँ अभी मेरे next step यह है कि इसकी mid tones क्रेट करना और mid tones कहां पर है इसकी वह मैं क्रेट करूँगा है इसके बिलकुल सेंटर में और सेंटर में क्रेट करने के बाद फिर इसकी highlights की बारी आजएगी और इसके लिए मैं भी यूज कर रहा हूँ HP grade की pencil अब इसका last step यह है कि इसके उपर highlights क्रेट करना और इसके लिए मैं यूज कर रहा हूँ अब यह सोच रहा हूँ left side भी आपको shade करना सिखा देता हूँ और फिर next tutorial में आपको मैं बाके का area shade करना सिखा दूँगा और इसकी shade करने के शिर्वात हम करेंगे पहले 2H grade की pencil के साथ इसकी base layer करेट करने से और आपने इस area से लेकर इस area तक यह पूरी आपने base layer करेट कर रहनी है विद्धी 2H grade pencil और आपने ध्यान रखने कि आपने pencil बिल्कुल softy यूज़ करना है और इसके जो strokes हैं वो बिल्कुल parallel रहने चाहिए और pencil आपकी sharp लेरिंग कलिन के बाद आप इसको blend कर दिए विद्धी soft issue जब भी आपने बड़े area को blend करना है या फिर इस तरह के area को shade करना है तो आप हमेशा soft issue यूज़ कीज़ेगा और अगर आपने इसकी जगा makeup brush यूज़ करने के कोशिश की तो उसमें गलती होने के chances जाद रहेंगे पहले एक बार इसके उपर अच्छे से base layer करेट हो जाए उसके बाद फिर हम बाकी की layers इसके उपर करेट करने शुरू करेंगे जो इससे थोड़ी से dark है जैसा हमने nose में क सते हो इसके उपर further layers करेट करने के लिए जो थोड़ी से dark है इसके comparison और एक तो layer हम यहां पर करेंगे secondly इस area में third इस area में fourth इसकी चीक की sides में और fifth वोड़ा से यहां पर तो इन areas के उपर हम मालग कहने की बात है कि central area चोड़कर बाकी सभी ज़दा आपने layer करेट करनी है और अ उसके बाद अभी एच भी यूज कर रहा हूं बाद में शायद मैं to be great pencil यूज करूँगा और फिर से आप इसको ब्रेंड कर दीजिए तो हमारे subject की left side भी अच्छे से shared हो चुकी है और अगर कोई confusion है या पर कोई सजाव है तो आप प्लीज कमेंट कर दीजिए और आपको यह tutorial कैसा लगा प्लीज let me know in the comments इसका बाकी का एरिया रह गया इसके lips और यह skin वाला area यह आपको मैं next tutorial में सिखाऊंगा अगर आपके इस tutorial से थोड़ी सी भी help हुई है और आपको लगता है किसी और की भी help हो सकती है प्रीज यह video उनके साथ भी share कीजिए और इस video को like, comment and channel को ज़रूर subscribe कर लिजे अगर आपको मेरे बनाये के tutorial पसंद आ रहे हैं और आप इससे भी ज़्यादा detail और depth में सीखना चाहते हैं हर एक step को बारीकी से समयते हुए और आपका dream है कि आप इस level तक की drawing बनाना सीखो तो मेरा true realism वाला course ज़रूर check out कीजएगा उसका link आपको description मिल जाएगा